नमस्कार, राम राम साथियों, मैं आपका होस्ट और दोस्त अमित अपने इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपके समय उपस्थित हूं पुरस्कार एवं सम्मान टॉपिक को लेकर, और यह जो सेशन है अपने लिए बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों इस सेशन में अपने तमाम उन बिंदुओं को कवर करने वाले हैं जो अपने परीक्षा की दृष्टि से बेहद इंपॉर्टेंट है। आइए ज़्यादा समय जाया ना करते हुए रुक करते हैं आज के अपने सेशन की ओर सेशन की ओर। और दोस्तों इसमें सर्वप्रथम जो बिंदु है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क कर लीजिएगा, पर्सन छपेगा, पर्सन छपेगा। कर्पूरी ठाकुर जी कौन थे? कर्पूरी ठाकुर जी अच्छी तरीके से अपने चर्चा करने आए, एक एक बिंदु को अच्छी तरीके से निचोड़ के रखने वाले हैं। कर्पूरी ठाकुर जी को मरणोपरांत भारत रत्न से नवाजा गया है। दोस्तों क्या है भारत रत्न, आइए जानते हैं। भारत रत्न है भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार। भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है दोस्तों? भारत रत्न है। कौन सा रत्न? भारत रत्न। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई है। यह पुरस्कार मानव प्रयास के किसी भी क्षेत्र में असाधारण सेवा या प्रदर्शन की मान्यता के लिए प्रदान किया जाता है। तो सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है, भारत रत्न भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन से की गई और यह किसी भी क्षेत्र में असाधारण सेवा या प्रदर्शन की मान्यता के लिए प्रदान किया जाता है। अब तक केवल कर्पूरी जी ठाकुर समेत उनचास लोगों को यह अवार्ड दिया जा चुका है। कौन सा? भारत रत्न। भारत रत्न से कितने लोगों को नवाजा जा चुका है? तो 49, मतलब एक कम पचास, यानी उनचास लोगों को इस अवार्ड से नवाजा गया है। आइए चर्चा करते हैं अपने इस अवार्ड के बारे में। स्वतंत्रता सेनानी, शिक्षक, राजनीतिज्ञ, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर जी को मरणोपरांत भारत रत्न से नवाजा गया है और इसकी घोषणा 23 जनवरी 2024 को की गई। ठाकुर को समानता, वंचितों की मदद, सशक्तिकरण की दिशा में उनके कार्य के लिए भारत रत्न से नवाजा गया है। किस लिए नवाजा गया है? उन्होंने क्या किया? ठाकुर को समानता के लिए, उन्होंने वंचितों की मदद की, सशक्तिकरण के लिए कार्य किया और इसके लिए उन्हें भारत रत्न से नवाजा गया है। और भारत रत्न अब तक उनचास लोगों को दिया जा चुका है और यह शुरुआत उन्नीस सौ चौवन से हुई थी और भारत का सबसे बड़ा क्या है अवार्ड है दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा अवार्ड है कौन सा? भारत रत्न। पाँच वर्ष के अंतराल के बाद भारत रत्न की घोषणा हुई है। इससे पहले 2019 में पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी, नानाजी देशमुख को मरणोपरांत, भूपेन हजारिका को मरणोपरांत यह सम्मान दिया गया था। 2019 के बाद 2024 में इसकी घोषणा की गई है और यह कर्पूरी ठाकुर जी को मरणोपरांत दिया गया है। आइए जानते हैं कर्पूरी ठाकुर जी के बारे में। ठाकुर जी का जन्म दोस्तों 24 जनवरी 1924 को पिंतौझिया कर्पूरी ग्राम में हुआ था। उन्नीस सौ बावन में वे पहली विधानसभा में जीतने के बाद कभी भी चुनाव नहीं हारे।
कर्पूरी ठाकुर दो बार बिहार के मुख्यमंत्री और एक बार बिहार के उप मुख्यमंत्री भी रहे हैं। दो बार बिहार के मुख्यमंत्री और एक बार बिहार के उप मुख्यमंत्री भी रहे हैं। वर्ष उन्नीस में उप मुख्यमंत्री बनने पर उन्होंने अंग्रेजी की अनिवार्यता समाप्त की। अपने कार्यकाल के दौरान भूमि सुधार और वंचितों को सशक्त बनाने के उद्देश्य से गरीब समर्थक पहलों को लागू किया। 1977 से उन्नीस तक बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में कार्यकाल के दौरान जनता पार्टी से जुड़े। बाद में कर्पूरी ठाकुर जनता दल से संबंध हो गए। फरवरी उन्नीस सौ अठासी में उनका निधन हो गया। यह सर्वोच्च नागरिक सम्मान पाने वाली बिहार के तीसरे व्यक्ति होंगे। इससे पहले डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को और लोकनायक जय नारायण प्रकाश नारायण को इस सम्मान से नवाजा जा चुका है। बिहार में जन्मे बिस्मिल्लाह खां को भी भारत रत्न से नवाजा जा चुका है। हालाँकि उनकी कर्म भूमि उत्तर प्रदेश वाराणसी रही है। इस प्रकार यह तमाम वे चार उनचास महान हस्तियाँ हैं जो भारत रत्न से जिन्हें नवाजा जा चुका है। एक प्रकार आप सरसरी निगाहें इन पर डाल सकते हैं। तो दोस्तों ये थे कर्पूरी ठाकुर जी, जो दो बार बिहार के मुख्यमंत्री और एक बार उप मुख्यमंत्री रह चुके हैं और अपने जीवन में इनके बेहद शानदार उमंदा कार्य के लिए उन्हें भारत रत्न से नवाजा गया है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि एक एक बिंदु अच्छी तरीके से आपको याद हो गया होगा और कैसा लगा आपको सेशन जरूर कमेंट बॉक्स के माध्यम से बताइएगा। क्रिकेट में उत्कृष्ट प्रदर्शन हेतु बीसीसीआई ने अभी क्या किए हैं, अवार्ड से विभिन्न खिलाड़ियों को नवाजा है। आइए अपने चर्चा करते हैं। दोस्तों हैदराबाद में एक समारोह में बीसीसीआई ने यह अवार्ड प्रदान किए। तो बात करें दोस्तों सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर महिला की, तो स्मृति मंधाना को अवार्ड से नवाजा गया है। और सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर पुरुष में बात करें तो शुभमन गिल को इस अवार्ड से नवाजा गया है। अगर बात करें डेब्यू की, डेब्यू में अगर पुरुष रहे हैं, यानी जो अभी अभी डेब्यू मतलब अभी जो खेल में उतरे हैं उनका पहला मैच रहे तो उसमें यशस्वी जायसवाल रहे। और बात करें महिला की तो अमनजोत कौर को डेब्यू महिला से नवाजा गया। दिलीप सरदेसाई पुरस्कार टेस्ट क्रिकेट में सर्वाधिक रन के लिए यशस्वी जायसवाल को नवाजा गया है और सर्वाधिक विकेट के लिए आर अश्विन को इस अवार्ड से नवाजा गया है। तो इस प्रकार के मुख्य मुख्य अवार्ड आपको ध्यान में रखने हैं, अन्य अपने अवार्ड अपने से पूछे जाने वाले नहीं हैं।
बात करें दोस्तों पद्म अलंकरण 2024, very very important, very very important. आप याद रखिएगा दोस्तों, पद्म अलंकरण यह किस किस वर्ग में दिए जाते हैं? कला के क्षेत्र में, सामाजिक कार्य में, जनहित के मामलों में, विज्ञान एवं इंजीनियरिंग, व्यापार उद्योग में, चिकित्सा, साहित्य, शिक्षा, खेलकूद, नागरिक सेवा में विशिष्ट उपलब्धियों के लिए 132 पद्म अलंकरणों की घोषणा अब की बार की गई है। कितने की? 132 पद्म अलंकरणों की, जिसमें पद्म विभूषण भी है, पद्म भूषण भी है और पद्म श्री से 5 पद्म विभूषण से नवाजा गया है, 17 पद्म भूषण से नवाजा गया है, 110 पद्म श्री को नवाजा गया है। तो दोस्तों अपने को क्या याद रखनी है? पद्म विभूषण अपने को अच्छे तरीके से याद होने चाहिए। पद्म भूषण पर भी एक नज़र आपको डालनी है, लेकिन पद्म श्री आपको ध्यान नहीं है। लेकिन अपने जो राजस्थान से जो भी अवार्ड बिलोंग करते हैं आपको वह अवार्ड कंठस्थ करने हैं। 5 पद्म विभूषण तो आपको अच्छी तरीके से याद होने चाहिए। पुरस्कार विजेताओं में 30 महिलाएं हैं और सूची में विदेशी एनआरआई, पीओ, ओसीआई के 8 व्यक्ति हैं और 9 मरणोपरांत पुरस्कार विजेता भी इसमें शामिल हैं। दोस्तों पद्म विभूषण से किन्हें किन्हें नवाजा गया है? तो सुश्री वैजयंती माला वाली को कला के क्षेत्र में, ये तमिलनाडु राज्य से हैं। कोनिडेला चिरंजीवी को, ये भी कला से आंध्र प्रदेश से संबंधित है। वेंकैया नायडू जी, ये सार्वजनिक मामलों के इन्हें लिए दिया गया है, आंध्र प्रदेश से हैं ये भी। विंदेश्वर पाठक जी को मरणोपरांत दिया गया सामाजिक कार्य के लिए, बिहार से संबंधित है। सुश्री पद्मा सुब्रमण्यम जी ये कला से संबंधित है और तमिलनाडु से है। इस प्रकार 2 आंध्र प्रदेश से, 2 तमिलनाडु से और 1 बिहार से पद्म विभूषण से एक एक बंदे को नवाजा गया। याद कैसे रखेंगे? याद रखेंगे दोस्तों, नायडू से बोली पद्मा, क्या बोली कि बिंदी माला कोनी डाला। बिंदी माथे पर होती है, बिंदी लगाती है, माला कोनी डाला, मारवाड़ी में शब्द कोनी पेरा, कोनी डालना, तो यानी नहीं पहनेंगे, कोनी डाला। तो नायडू से बोली पद्मा कि मैं तो माला और बिंदी कोनी डाला। नायडू से कैसे याद रखेंगे? वेंकैया नायडू से। पद्मा से कैसे याद रखेंगे? सुश्री पद्मा सुब्रमण्यम। बिंदी से बिंदेश्वर पाठक। बिंदी से कैसे याद रखेंगे दोस्तों? बिंदेश्वर पाठक। माला से वैजयंती माला, कोनी डाला से कोनी डेला। तो इस प्रकार आप याद रख लेंगे कि नायडू से पद्मा बोली मैं तो माला बिंदी माला कोनी डाला, बिंदी माला कोनी डाला। इस प्रकार इसी तरीके से याद रहने वाले हैं। बाकी दोस्तों एक बार आप सरसरी नज़र इन पर डाल लीजिएगा। बात करते हैं नेक्स्ट बिंदु की, कीर्ति चक्र व शौर्य चक्र। दोस्तों यह 6 कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र प्रदान किए गए हैं युद्ध में वीरता के लिए। युद्ध में वीरता की अगर बात करें तो सर्वोच्च पुरस्कार है वो परमवीर चक्र है, उसके बाद महावीर चक्र और 3 नंबर पर आते हैं वीर चक्र। और शांतिकाल और वीरता के लिए जो होते हैं दोस्तों तो वो सब सर्वोच्च जो पुरस्कार होता है अशोक चक्र होता है और दो नंबर पर कीर्ति चक्र होता है और तीन नंबर पर शौर्य चक्र होता है। इस प्रकार अगर दोस्तों युद्ध में वीरता के लिए परमवीर, महावीर और वीर और शांतिकाल वीरता में अशोक कीर्ति और शौर्य चक्र प्रदान किया जाता है। इस पर छह कीर्ति चक्र और सोलह चक्र इसमें शामिल है। ये अपने को ध्यान में रखना है। प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार। प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार 2024 दोस्तों, बहादुरी, कला और संस्कृति, पर्यावरण, नवाचार और विज्ञान प्रौद्योगिकी, सामाजिक सेवा, खेलकूद जैसे सात श्रेणियों में, सात श्रेणियों में विशिष्ट उपलब्धि रखने वाले केंद्र और राज्य से संबंधित पाँच से अठारह वर्ष आयु वर्ग के 19 बच्चों को प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार से 22 जनवरी 2024 को नवाजा गया है। और दोस्तों इसमें जो आपको एक नाम याद रखना है वो आर्यन सिंह का नाम याद रखना है, जो अपने राजस्थान से बिलोंग करते हैं और विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में उन्हें प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार से नवाजा गया। किन्हें? आर्यन सिंह को। आर्यन सिंह को अच्छी तरीके से आप याद कर लीजिएगा और प्रादेशिक प्रदेश में अपने चर्चा कर चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के पुरस्कार ने उन्नीसवें पुरस्कार की घोषणा 25 जनवरी 2024 को किया है। दोस्तों कब की है? 25 जनवरी 2024 को की है। बात करें दोस्तों फिल्म फेयर अवार्ड की, तो फिल्म फेयर अवार्ड में अब सर्वश्रेष्ठ फिल्म है ट्वेल्थ फेल, सर्वश्रेष्ठ फिल्म क्रिटिक्स जोराम जी को, निर्देशक विनोद विधु चोपड़ा जी को, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता रणबीर कपूर जी को। ये दोस्तों सभी क्या हैं, इतने आपको जो याद रखने हैं, सभी रटन पत्ती वाले हैं, तो इसमें समझाने वाली कोई बात है नहीं, ये सभी मेरे प्रिय साथी याद रख कर लेंगे। नेताजी सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार से दोस्तों किसे नवाजा गया है? तो 60 पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल उत्तर प्रदेश को इस पुरस्कार के लिए चुना गया है। किसको? 60 पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल उत्तर प्रदेश को। तो दोस्तों ये, ये क्या करते हैं कि ये पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल कहीं पर भी आपदा आती है तो ये पैराशूट से क्या करते हैं, चिकित्सा की जो आवश्यक सामग्री होती है वो उपलब्ध करवाते हैं। यह भारतीय सशस्त्र यह भारतीय सशस्त्र बलों का एकमात्र हवाई चिकित्सा प्रतिष्ठान है। वैश्विक संकट में अपनी असाधारण सेवा के लिए मान्यता प्राप्त है। इस प्रकार दोस्तों उत्तराखंड में जैसे बाढ़ आई थी 2013 में ऑपरेशन मैत्री चलाया गया था, नेपाल भूकंप में, इंडोनेशिया में सुनामी आई थी, जो ऑपरेशन समुद्री मैत्री के अंतर्गत चिकित्सा सहायता प्रदान की थी। इस प्रकार दोस्तों यह उत्तर प्रदेश का एक हॉस्पिटल है सिक्सटी पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल, जो आर्मी के अधीन है और इसे नेताजी सुभाष चंद्र बोस पुरस्कार से नवाजा गया है। तो ये अपने को ध्यान में रखना है। दिल्ली और बेंगलुरु के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों को क्या सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा पुरस्कार से नवाजा गया है? कौन से? दिल्ली और बेंगलुरु को, ये आपको याद रखना है बस, और इसमें ज़्यादा कोई विशेष है नहीं।
संसद रत्न और संसद महारत्न अवार्ड 2024। दो दोस्तों इसमें जो याद रखनी है कि संसद रत्न पुरस्कार दोस्तों ये तो प्रतिवर्ष दिया जाता है और सांसद महारत्न पुरस्कार ये पाँच वर्ष के अंतराल में दिया जाता है और जो सर्वश्रेष्ठ अपना कार्य करते हैं उन्हीं के लिए ये है दिया जाता है और इसमें कुछ विशेष है नहीं। नेक्स्ट बात करें दोस्तों, बुरहानपुर को केला प्रसंस्करण के लिए राष्ट्रीय अवार्ड मिला है। केला प्रसंस्करण के लिए राष्ट्रीय अवार्ड किसे मिला है? तो बुरहानपुर को मिला है। किसको? बुरहानपुर को। तीन जनवरी 2024 को नई दिल्ली में आत्मनिर्भर भारत उत्सव one district one product award 2023 भी मिला है और बुरहानपुर की कलेक्टर सुश्री भव्या मित्तल को यह पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया। स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार बात करें दोस्तों, दो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने 11 जनवरी 2024 को भारत मंडपम में स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2023 को प्रदान किए गए, जिसमें इंदौर और सूरत को क्या गया है, यह अवार्ड दिया गया है। छह वर्षों से लगातार इंदौर पहले स्थान पर है और इसके बाद पहली बार छह वर्षों के बाद सूरत को भी स्मार्ट सिटी में शामिल किया गया है। ये अपने को ध्यान में रखना है। इसमें कुछ फैक्ट है। एक लाख से कम जनसंख्या वाले शहर में सासवाड़ को शामिल किया गया है। सबसे स्वच्छ छावनी की बात करें तो महू छावनी है जो मध्य प्रदेश की है। सबसे स्वस्थ गंगा टाउन्स की बात करें तो वाराणसी। सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य महाराष्ट्र और सफाई मित्र सुरक्षित शहर चंडीगढ़। ये आप याद रखिएगा। राष्ट्रपति ने खेल एवं साहसिक पुरस्कार 2023 भी प्रदान किए गए हैं, इसकी अपन चर्चा कर चुके हैं, जिसमें अपने पढ़े थे गत में मेजर ध्यानचंद पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार, द्रोणा पुरस्कार, इस प्रकार तमाम सभी अपने बिंदुओं की चर्चा अपन ने की थी। तो दोस्तों इसके अलावा एक था तेंजिंग नार्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2022, यह भी राष्ट्रपति जी के द्वारा दिया गया है। और सुश्री सविता कंसवाल को मरणोपरांत पर्वतारोही सविता कंसवाल को मरणोपरांत तेंजिंग नार्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2022 से नवाजा गया है। और जल साहसिक के लिए तुलसी चैतन्य जी को, वायु साहसी अंशु कुमार तिवारी जी को और प्रवीण को जीवन भर उपलब्धियों के लिए तार इस तेंजिंग नार्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार से नवाजा गया है। फीफा के पुरस्कार से दोस्तों, फीफा में एक आप ट्रिक याद रखेंगे कि फीफा को देखने के कौन आई? मासी आई। कौन आई दोस्तों? मासी आई। तो FIFA footballer of the year कौन थे? तो लियोनेल मेसी है। और अगर फीफा फुटबॉलर ऑफ द बात करें अपने वीमेंस की तो कौन है? आइताना बोनमती। आइताना बोनमती, यह देखिए दोस्तों। Women's footballer of the year 2023 कौन रही है? तो आइताना बोनमती रही है, जो स्पेन की है। और मेंस में बात करें तो लियोनल मेसी है। तो याद कैसे सकें कि फीफा का मैच देखने कौन आई? तो मोसी आई। फीफा को मैच देखने कौन आई? मोसी आई। इस प्रकार अपने याद रख लेंगे। सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर लियोनल मेसी है। महिला की बात करें तो आइताना बोनमती है। कोच की बात करें तो पेप ग्वार्डियोला है। और महिला की, महिला कोच की बात करें तो विगमैन है। और गोलकीपर एंडरसन और सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर महिला की बात करें तो मैरी इपर्स है। ये अपने को ध्यान में रखना है। M M S sorry M S Swaminathan पुरस्कार। दोस्तों, चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति हैं कौन? B R Kamboj. B R Kamboj ji को एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार से नवाजा गया है। गोल्डन ग्लोब पुरस्कार। गोल्डन ग्लोब हॉलीवुड के प्रतिष्ठित गोल्डन ग्लोब पुरस्कार के वितरण भी बेवर्ली हिल्स कैलिफोर्निया में सात जून 2024 को किया गया। इसमें अपने को ध्यान में रखना है, सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का अवार्ड किसे दिया गया? तो ओपनहाइमर को। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का तो सीलियन मर्फी का और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का लिली ग्लेडस्टोन को इस अवार्ड से नवाजा गया है। तो निर्देशक आप देख सकते हैं, अभिनेता देख सकते हैं और सहायक अभिनेता के भी अवार्ड आप देख सकते हैं। दीपा भंडारे को सर्वश्रेष्ठ पर्यावरण अधिकारी का पुरस्कार दिया गया है। तो सर्वश्रेष्ठ पर्यावरण अधिकारी का पुरस्कार किसे दिया गया तो दीपा भंडारे को दिया गया है। मेडिसन मार्च बनी मिस अमेरिका 2024। तो ये अपने को इतना ही ध्यान रखना है। मिस अमेरिका 2024 कौन है? तो वायुसेना अधिकारी 22 वर्षीय मेडिसन मार्च क्या बनी है? मिस अमेरिका 2024 बनी है। तो ये थे दोस्तों अपने महत्वपूर्ण पुरस्कार जिनके बारे में अपन ने चर्चा की। तो आशा करता हूँ कि यह सभी फैक्ट अच्छी तरीके से आप कंठस्थ किए होंगे। एक बार दो मिनट में अपने सारा कुछ रिवाइज कर लेते हैं। आइए रिवाइज करते हैं। भारत में रत्न अब तक कुल कितने लोगों को? उनचास लोगों को दिया जा चुका है और उनचासवां कर्पूरी ठाकुर जी को दिया है। ये क्या रची हैं? दो बार बिहार के सीएम रह चुके हैं और एक बार डिप्टी सीएम रह चुके हैं। क्रिकेट में जो सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का शुभमन गिल को दिए है और महिला में बात करें तो स्मृति मंधाना को मिला है। तो ये अपने को ध्यान में रखना है। पद्म अलंकरण दोस्तों, एक कुल 132 पद्म अलंकरण दिए गए हैं, जिसमें से पाँच पद्म विभूषण, सत्रह पद्म भूषण और एक सौ पद्मश्री। पाँच में अपने याद रखेंगे नायडू से पद्मा बोली बिंदी माला कोनी डाला, कि बिंदी माला कोनी डाला, ये अपने को याद रखना है। कीर्ति चक्र व शौर्य चक्र। कीर्ति चक्र दोस्तों युद्ध में वीरता के लिए जाता है और शांति की वार्ता के लिए शौर्य चक्र दिया जाता है। प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार से दोस्तों कुल कितने बच्चों को नवाजा गया था? 19 बच्चों को प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार से दिया गया, जिसमें राजस्थान का एक है कौन? आर्यन सिंह। ये अपने को ध्यान में रखना है।
बात करें दोस्तों फिल्म फेयर अवार्ड की, इसमें आप ये ध्यान रख लें, नेताजी सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार से किसे नवाजा गया है? तो सिक्सटी पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल है वो उदयपुर का, उसे इस अवार्ड से नवाजा गया है। दिल्ली और बेंगलुरु के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों को सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डों से पुरस्कार से नवाजा गया है। और इसरो को Indian of the year award से भी नवाजा गया है। ये अपने को एक तथ्य छूट किया था। बुरहानपुर को केला प्रसंस्करण के लिए अवार्ड दिया गया है। और स्वस्थ सर्वेक्षण सिटीज में कौन है? इंदौर और सूरत, ये अपने को ध्यान में रखना है। फीफा पुरस्कार में फीफा फुटबॉल मेंस की बात करें तो फुटबॉलर ऑफ द ईयर कौन रहे हैं? तो लियोनेल मेसी। और अगर फीमेल की बात करें तो Aitana Bonmati, Aitana Bonmati. M S M S Swaminathan award से किसे नवाजा गया है? तो बी आर कंबोजी को नवाजा गया है। और मिस अमेरिका 2024 मेडिसन मार्च बनी है। और दीपा भंडारे को सर्वश्रेष्ठ पर्यावरण अधिकारी से पुरस्कार से नवाजा गया है। तो ये थे दोस्तों अपने फरवरी माह के पर, प्रमुख पुरस्कार। तो इसी के साथ दोस्तों मिलती है नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद, जय भारत।